आप सब लोगों को मेरा नमस्कार, सब को मेरा प्रणाम हम सब लोग देख रहे हैं कि हमारी अर्थवेवस्था, भारती अर्थवेवस्था की स्थिती बहुत अच्छी नहीं है भारती अर्थवेवस्था काफी नाज़त दौर से गुजर रही है हम सब लोग देख रहे हैं कि किस तरह से डॉलर के मुकाबले में रुपया दिन प्रते दिन कमजोर होता जा रहा है और इन सब चीजों की मार हमारे देश के एक आम आदमी को भुगतनी पड़ती है ऐसा क्यों है कि आज भी भारत एक विकास शील देश है 75 साल हो गया जादी को आज भी विकास शील देश गरीब देश माना जाता है हम सब चाहते हैं कि भारत विक्सित देश बने हम सब चाहते हैं कि भारत अमीर देश बने और हम सब चाहते हैं कि हर भारत वासी भारत का हर परिवार अमीर परिवार बने इसके लिए बहुत सारे कदम उठाने की जरूरत है बहुत सारे स्टेप्स लेने की बहुत सारे अफर्ट्स करने की जरूरत है हमें बड़ी संख्या में स्कूल खोलने हैं हमें बड़ी संख्या में अस्पताल बनाने हैं हमें बड़ी संख्या में बहुत बड़े स्तर के उपर बिजली का सड़कों का इंफरसेक्चर को तयार करना है लेकिन एफर्ट्स तभी फलीबूत होते हैं जब हमारे उपर देवी देवताओं का आशिरवाद होता है एफर्ट्स करने चाहिए हम सब लोग अपनी अपनी जिन्दगी में एफर्ट्स करते हैं लेकिन हम कई बार देखते हैं कि एफर्ट्स कर रहे हैं एफर्ट्स कर रहे हैं नतीजे नहीं आ रहे हैं उस वक्त लगता है कि अगर देवी देवताओं का आशिरवाद हो तो efforts फलिभूत होने लगते हैं, efforts के नतीज़े आने लगते हैं परसो दिवाली थी दिवाली पे हम सब लोगों ने अपने अपने घर पे श्री गनेश जी और श्री लक्षमी जी का पूजन किया हम सब लोगों ने भगवान से सुख शान्ती की प्रार्थना की हम सब लोगों ने अपने अपने परिवार के लिए देश की सम्रिधी के लिए प्रार्थना की हम ये भी देखते हैं कि जितने business करते हैं, व्यपारी हैं, industrialists हैं सब लोग अपने अपने यहां अपने कमरे में जरूर लक्षमी जी की और गनेश जी की मूर्ति लगा के रखते हैं और रोज सुबह काम शुरू करने के पहले उनकी पूजा करते हैं आज मेरी केंद्र सरकार से प्रधानमंत्री जी से अपील है भारतिय करेंसी के उपर एक तरफ गांधी जी की तस्वीर है वो वैसे ही रहनी चाहिए लेकिन दूसरी तरफ श्री गनेश जी की और श्री लक्ष्मी जी की तस्वीर भारत्य करंसी के उपर लगाई जाए जैसा मैंने कहा कि हमें अपनी अर्थवेवस्था को सुधारने के लिए भारत को आगे तरक्की देने के लिए बहुत सार एफर्ट्स की जरूरत है लेकिन उसके साथ साथ देवी देवताओं के आशिरवाद की भी जरूरत है अगर भारत्य करंसी के उपर एक तरफ गांधी जी की तस्वीर है वो as it is रहे दूसरी तरफ अगर लक्षमी जी की और गनेश जी की तस्वीर होगी तो इससे पूरे देश को उनका आशिरवाद मिलेगा लक्षमी जी को समरिधी की देवी माना गया है गनेश जी जितने विघन होते हैं उनको हरने वाला उनको देवता माना गया है विघन दूर करने वाला देवता माना गया है तो उन दोनों की तस्वीर हैं उसके उपर लगनी चाहिए हम यह नहीं कहा रहे हैं कि सारे नोट बदले जाएं लेकिन जितने fresh notes छपते हैं अभी जो notes हैं वो as it is रहें लेकिन जो हर महीने fresh notes छपते हैं वो fresh notes के उपर ये शुरुवात की जा सकती है और धीरे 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 करते करते circulation में काफी मत्रा में ये वाले नए note आ जाएंगे इंडोनेशिया एक Muslim country है 85% से जादा उनकी अबादी Muslim है 2% से कम Hindu हैं वाँ पे लेकिन उन्होंने भी अपने note के उपर गनेश जी की तस्वीर शापी हुई है तो मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत एहम कदम है जो कि केंदर सरकार को उठाना चाहिए आज मैं आप सब लोगों के माध्यम से मीडिया के माध्यम से इस देश के 130 करोड़ लोगों की तरफ से केंदर सरकार से और माननीय प्रधानमंत्री जी से अपील करता हूँ कि भारते करेंसी के उपर लक्षमी जी की और गनेश जी की तस्वीर लगाई जाए अगर इसके कोई प्रशन है आपके तो अभी परसों दिवाली का जब पूजन कर रहे थे तो उस वक्त मन के अंदर एक भाव आया उस वक्त मन के अंदर एक बहुत अगर भारतिय करेंसी के ऊपर अगर ऐसा हो हम सब लोग पूजन करते हैं तो अगर भारतिय करेंसी के ऊपर भी ये हो मैं ये नहीं कहा रहा है ये करने से मातर से केवल अर्थ्वशिवस्ता सुद्रेगी बहूत सारे efforts करने की ज़रूरत हैं लेकिन वह efforts तब फली भूत होते जैसा मैंने का कि हम किसी के खिलाफ नहीं बोल रहे हैं हम यह नहीं कह रहे हैं इसको हटाओ उसको रखो उसको हटाओ किसी के भी खिलाफ नहीं है और जब इंडोनेशिया कर सकता है तो हम भी कर सकते हैं इसमें किसी को अपत्ति होनी नहीं चाहिए और सबकी सम्रिधी की बात ह और लक्षमी जी एक ऐसी देवी है, जिनको सम्रिध्धी और संपन्यता की देवी माना गया है. आरोप लगाने वाले तो सौ आरोप लगाएंगे, आरोप लगाने दीजिए, लेकिन मुझे लगता है कि आप किसी से भी बात कर लीजिए, मैंने पिछले कुछ दिनों में कई लोगों से बात की, सब लोगों को लगा कि यह बहुत अच्छा एडिया और यह होना चाहिए. मैं कल परसों में उनको एक चिठी लिखूँगा, कलिया परसों, और उस चिठी के माधियम से भी मैं उनसे अपील करूँगा. हम पूरी तरह से तयार हैं और इन लोगों ने जितने भी एफर्ट्स किये चुनाव टालने के गलत तरीके से इन्होंने डिलिमिटेशन किया, बता रहे हैं इस तरह से कर दिया कि BJP का एरिया एक साथ कर दिया, दूसरे वोट एक साथ कर दिया, जो मर्जी कर ले हैं, लेकिन दिल्ली के जनता इनको नकारने वाली है. ये लोग बहुत सारी कोशिशे करेंगे जो भी असूरी शक्तियां होती हैं वो सच को दबाने के लिए इमांदारी को दबाने के लिए पूरी कोशिश करती हैं ये सब जैसे मैंने कहा ये सब असूरी शक्तियां हैं जो हमारे खिलाफ एकटी हो गई हैं और ये जितना मरजी कुछ कर ले ये जनता को दबानी सकती जनता की आवाज है जनता दिली की जनता ने देखा की आम आदमी पार्टी को स्कूलों की जिम्मेदारी दी इन्होंने प्रदूशन के उपर काफी काम किया है काफी मेहनत की ए है उसकी वजह से प्रदूशन में गिरावट आई यह अच्छी बात है, अक्सर देखा गया कि जैसे जैसे विकास होता है, वैसे-वैसे production बढ़ता जाता है, ज़ादा वहिकल जाते हैं सड़क पे और production बढ़ता है, लेकिन दिल्ली में production बढ़ने की वजाए कम होने लगा यह यह दिखाता है कि हमारे efforts सही दिशा में हैं, उन efforts में और तेजी करने की जरूरत है, जो नतीजे आए हैं, वो काफी उत्सा वर्धक हैं लेकिन हम उनसे satisfied नहीं है अभी हमें और भी बहुत आगे जाने की जूरूट है और हम दिल्ली को दुनिया का सबसे clean air वाला शहर बनाएंगे जनता चुनाव लड़ेगी आप देखिएगा दिल्ली की जनता इधर चुनाव लड़ेगी और गुजरात की जनता उधर चुनाव लड़ेगी इधर दिल्ली की जनता इनके 15 साल के कुशासन से दुखी है उधर गुजरात की जनता इनके 27 साल के शासन को शासन से दुखी है अगर मैं आप से पूछ हूँ, आप इनसे पूछ लिजेगा ये भी PC करते हैं रोज कि 15 साल के शासन में BJP ने MCD में एक काम करा हूँ इनोंने मैं चैलेंज करता हूँ आज एक अच्छा काम गिना दे कि हमने 15 साल में ये एक अच्छा काम करा है एक काम भारती जनता पार्टी 15 साल से दिल्ली नगर निगम में काम कर रही है एक काम गिना दे जो इनोंने अच्छा किया गुजरात में 27 साल से काम कर रहे हैं एक काम गिनादे जो इन्होंने अच्छा किया और आहम आदमी पार्टी ने 7 साल में क्या च्छे काम किया बाहर सड़क पे चले जाना किसी आदमी से पूछ लेना केजरी वालने के वो आपको गिनादेगा थैंक यू वो अभी मनीज जी करेंगे उस पर की से